नमस्कार, मेरे पास तीन तरह के टमाटर लगे हुए हैं और ये देखिए बिल्कुल इतने गुच्छों में है और ये नहीं, मैं पंद्रह बीस दिन पहले वीडियो शेयर की थी, मुझे टमाटर हार्वेस्ट यानी लाल पके टमाटर मिलने लगे थे और देखते हैं कि बस ये गुच्छों में बिल्कुल इतने ज़्यादा ये फ्रूटिंग है इसमें और ये देखिए बिल्कुल इस तरह का बंच का बंच भरा हुआ है। ये मीडियम साइज़ का है, ये मैंने चेरी टमाटर है ये। बहुत ही अच्छा अंदर से बिल्कुल लगा हुआ है, आप ये देखते हैं बिल्कुल हर ब्रांच में है। ये मैंने रस्सी से बाँध दिया है और इधर ये देखिए कितनी ज़्यादा इसमें फल हैं। और ये नीचे देखिए, ये गुच्छों में बिल्कुल, ये नहीं कि बस एक जगह है, गुच्छों में बिल्कुल भरे हुए हैं और ये पक रहे हैं। तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है, गजब का रिजल्ट मिला है। मैं यहाँ अंदर देखिए कितने सारे लगे हैं टमाटर। इसी तरह ये हाइब्रिड का है, ये भी बहुत ही अच्छा फला हुआ है। ये देखिए गुच्छों में है। ये मैंने इनको दोस्तों लास्ट मतलब जुलाई में लगाया था, डेट मुझे भूल रही है। तो मैंने स्टार्टिंग अगस्त और लास्ट जुलाई में कुछ पौधे लगाए थे, जो कि मुझे 15 से 20 दिन हो गए मुझे अच्छा रिजल्ट मिला है। मैं डेली 10 20 इस तरह पाँचों जैसे छोटे बड़े हैं और ये बिल्कुल ये खट्टे वाले ये देसी टमाटर है जिसको क्या बैगिन हमारे यहाँ कहते हैं वो है। तो फ्रेंड्स बने रहिए मेरे वीडियो में, मैं बताऊंगी कि इसमें मैंने केयर क्या किया, खाद क्या किया कि जो मुझे इतने दिनों से पके हुए टमाटर मिल रहे हैं, ये देखिए लगे हुए हैं। तो चलिए बने रहिए मेरे वीडियो में, मैं बहुत ही अच्छी खाद बताती हूँ और बहुत ही अच्छा टमाटर क्या है, साठ से सत्तर दिनों में अगर अच्छी सी केयर की जाए तो ये हमको फल देने लगता है, टमाटर खाने को मिलने लगते हैं। इस तरह की बिल्कुल इतने पौधे भरे हुए हैं, अंदर की गुच्छे के गुच्छे लगे हैं। तो चलिए इनकी केयर बताते हैं कि पहली बात तो इनके पुराने पत्ते बिल्कुल आप तोड़ दें और रस्सी की मदद से अच्छे से बांध दें, लकड़ी का सहारा दें जब फल बनने लगे, नहीं तो क्या है ब्रांच नीचे लटक जाएंगी, उनमें ना पर्याप्त धूप लगेगा सभी ब्रांचों में और ना ही ऑक्सीजन लगेगा। तो ये जब फल से भर जाते हैं तो इनमें वजन पड़ता है और ढेर सारी ब्रांच और शाखाएं हो जाती हैं, तो ये रस्सी की मदद से बांधें इस तरह का। तो आपके इसमें और नहीं तो मिट्टी में ये ब्रांच और पत्ते छू जाएंगे तो फंगस लग जाएगा और ना ही सही सभी पौधे में ऑक्सीजन और ना धूप मिल पाएगा। तो पहली तो ये ध्यान रखना है। दूसरा, आपकी मिट्टी जो है एकदम भुरभुरी होना चाहिए। मैं कई वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ कि मिट्टी जितनी भुरभुरी होगी उतने ही जड़ों का विकास होगा। तो 50 परसेंट नॉर्मल गार्डन सॉइल लें और तीस परसेंट सड़ी हुई गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट जो भी हो वो लें। उसमें थोड़ा राख और नीम की खली बिल्कुल मिलाना ना भूलें और मिट्टी बिल्कुल आप जो पुरानी मिट्टी है उसको धूप में अच्छी तरह से सुखा लें, इससे फंगस वगैरह नष्ट हो जाए उनके। और दोस्तों एक पॉट में एक ही पौधा लगाएं। और फ्रेंड्स हमने सैंड सैंड बताना भूल गया, उस मिट्टी में बीस परसेंट सैंड मिला है, ये एक ही पौधा है। यहाँ से इसकी ब्रांच गई थी और उसी में इतने फल आए हैं कि दोनों ही ब्रांचों में आए हैं, वो सखर्स नहीं है। और दूसरा, टमाटर के पौधों को गहराई में लगाएँ। फ्रेंड्स, ये हमारा टब चौड़ा है और गहरा भी है, तो इसमें जितनी जड़ें ऊपर दिखती हैं तो मिट्टी भी डाल डालते जाएँ। और दूसरी है, कोई फंगी साइड माह में दो बार डालें। इस समय देखिए मौसम का, इस समय थोड़ा बीच बीच में बादल करने लगा है मौसम, तो ये देखिए मिलीबग कहीं कहीं हो गए हैं, इधर एक ही ब्रांच में इधर भी बैठा हुआ है। तो दोस्तों इसमें हम कोई ऐसी फंगी साइड न डालेंगे। एलोवेरा जेल जो है थोड़ा सा उसका रस तीन चार बूंद, और मतलब एक इतना बड़ा टुकड़ा जो एलोवेरा का है गूदा, उसका निकाल लेंगे पानी में अच्छे से, एक लीटर पानी से एक से डेढ़ लीटर पानी में मिक्स कर लेंगे। तीन चार बूंद आप कोई भी लिक्विड साफ डाल लें या कि निरमा छोटा सा चुटकी भर डालें और अच्छे से मिला के पानी में अच्छे से हिला लें उसको और स्प्रे कर दें, इससे चला जाता है। बाकी जब फ्रूट लगे हैं तो कोई ऐसे वैसे कुछ भी ना डालें, आप ये माह में दो बार डालते रहेंगे। अब फंगस लगना लगे हैं तो सप्ताह में दो बार डाल दें तो ये आपके पौधे को नुकसान भी नहीं करेगा और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। राख भी राख भी आप डाल सकते हैं। तो दोस्तों ये सब आप डाल दें तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और इसके जो पुराने पत्ते इस तरह का निकालते जाएं, पत्ते जो हैं भोजन बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, तो पत्ते रहना ज़रूरी है, तभी सब कुछ फ्रूटिंग अच्छी होगी। लेकिन जब ऐसे पुराने पत्ते हो जाए, देखिए ये पुराना हो गया, मैं वो कुछ दिनों में ये पक जाएगा, तो इसके पहले ही हम तोड़ दें, क्योंकि ये खाद वगैरह जो एनर्जी ले लेता है तो इनका जो है फिर फल नहीं बन पाती हैं। तो इस तरह के पुराने पत्ते सभी को बिल्कुल नहीं, जो समझें कि अब ये पुराने हैं और अब इनका उपयोग नहीं है, कुछ दिनों बाद ये पक जाएंगे अपने आप से, कुदरत की देन है, तो पहले ही हम हटा दें और माह में दो बार गोड़ा करें। तो चलिए हम खाद बताते हैं आपके लिए। फ्रेंड्स ये खाद ये वाली है, ये इस तरह की आप खाद देंगे ये, तो ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। ये प्याज से तैयार खाद नहीं है, चलिए हम बताते हैं ये किससे तैयार खाद है। फ्रेंड्स ये है बायो एंजाइम। बायो एंजाइम ये नींबू से बना हुआ है। इसमें पोटेशियम और विटामिन सी की मात्रा बहुत ही ज़्यादा होती है। इसके साथ साथ इसमें ये मिट्टी को एसिडिक बनाता है और भी बहुत से खनिज विटामिन होते हैं जो एक संपूर्ण खाद है हमारे पौधे के लिए। माह में आप दो बार मिट्टी में ज़रूर डालें। तो दोस्तों ये है और ये एक खाद है, ये है हमारी ये फ्रेंड्स नीम खली और सड़ी हुई गोबर की खाद से तैयार, सड़ी हुई गोबर की खाद न हो तो आप उपले भी ले सकते हैं। ये मैं कई पौधे के लिए बनाई हूँ, बहुत ज़्यादा इसमें मिला है, कम से कम ये सौ से डेढ़ सौ ग्राम नीम खली मिली है और इसमें उतने ही ये गोबर की खाद मिली हुई है। थोड़ा हमारी गोबर की खाद बन गई थी तो ये सूख गई है, हम तोड़ नहीं पाए तो ये बड़े बड़े डलने हैं, लेकिन इसका पोषक तत्व पानी में आ गया है। तो फ्रेंड्स ये पानी है, एक लीटर से थोड़ा कम है, तो मैं अगर मिट्टी में प्रयोग करती हूँ तो इसको एक कप डाल लूँगी ये।
और फ्रेंड, इसको एक ढक्कन, इसको एक लीटर पानी में हम डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये नींबू से बना हुआ बायो एंजाइम है, गुड़ और नींबू का पोषक तत्व, और ये चार पाँच महीने का हो गया है। बीच में हम थोड़ा सा इसको गुड़ वगैरह डाल देते हैं और अगर कुछ एक ही बार का बना हुआ छोड़ेंगे तो इसका फिर पोषक गुणवत्ता नष्ट हो जाती है। तो दोस्तों, ये सभी खाद जितने खनिज विटामिन हमारे टमाटर को चाहिए सब कुछ हैं। हाँ, जब लिक्विड डालें तो हल्की मिट्टी मॉइस्ट रहे और ऑर्गेनिक है, थोड़ा कम ज़्यादा होगा तो कोई नुकसान नहीं होगा। और इसको सुबह या शाम के वक्त डालें तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। नीम की खली है, सड़ी हुई गोबर की खाद में सब कुछ है और जो कमी रहती है और फास्ट ग्रोथ हो, फास्ट फ्लावर वगैरह आए तो नींबू जो है, नींबू और गुड़ पूरी कर देता है। और दोस्तों इसमें पॉलिनेशन नहीं करना पड़ता, ये अपने आप से ये हवा चलती है तो पॉली पॉलिनेशन हो जाता है। और दोस्तों इसको पूरी धूप में इस समय ठंड में रखें टमाटर को। और तीसरा जो है, ए, मिट्टी हल्की मॉइस्ट रहे, बहुत ज़्यादा पानी हो जाएगा तो फ्लावर झड़ जाएंगे, पत्ते ख़राब हो जाएंगे। कम पानी होगा, ये मिट्टी सूखी रहेगी तो अभी पौधे पत्ते पीले पड़ के और नष्ट हो जाएंगे। तो देखिए हमारे पौधे बिल्कुल ही बहुत ही सुंदर चमकदार हैं, चाहे वो ऑर्गेनिक हो, फूलों और कलियों से बिल्कुल भरा हुआ है, गुथा हुआ है। इतना ज़्यादा इसमें टमाटर लगे हुए, बंधे हुए तो नहीं दिखते। और ये मैंने सहारा लगा दिया है। तो नमस्कार दोस्तों।